Hello friends, welcome back to our channel. So आज हम इस वीडियो में बात करेंगे POWER Grid के बारे में और आप सभी को पता है इसी तरह के इंटरेस्टिंग आइडियाज़ मैं अपनी हर वीडियो में लेके आता हूँ। आप आज ही हमने आ, आ, बात की थी जिसका नाम है एच एफ सी एल। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो बिल्कुल देखिएगा और बहुत ही अच्छा लग रहा है वो चार्ट भी एच एफ सी एल का भी। और इसी तरह से हमने काफ़ी सारे स्टॉक्स बताए हैं। इनफैक्ट एच ए एल अभी थोड़ा सा नीचे आया है और एक मौका दे रहा है, आई थिंक थोड़ा सा कंसोलिडेशन फेज़ में चल रहा है एच ए एल। और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में भी आप अगर देख रहे हैं तो अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर ध्यान में रखिएगा। इसी तरह से सुजलॉन भी आपको एक मौका दे रहा है, नहीं चला है। एच सी सी हमने बात की थी, एच सी सी भी अभी मौका दे रहा है, 43 के आसपास ही कंसोलिडेट कर रहा है। वहाँ पर भी मेरे टारगेट 70 के आसपास है और उसमें मैंने भी पोजीशन बना रखी है। ऐसे न जाने कितने ही स्टॉक्स के बारे में मैंने बात की और हमने हर स्टॉक का स्टॉप लॉस भी बताया और टारगेट भी बताया। तो कई बार आप वीडियोज़ को स्किप करके देखते हैं और फिर आप बाद में बोलते हैं कि ये जो लेवल्स हैं वो मिस आउट हो गए हैं या फिर वो वो स्टॉक नीचे गिर गया है। तो बिल्कुल इस तरह के मार्केट में जो कि एकदम टॉप पे चल रहा है मार्केट, तो इस वक्त टारगेट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टॉप लॉसेस का ध्यान रखना। और मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि कौन-कौन से लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, कौन-कौन से टारगेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। और यही एक चीज़ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने एल आई सी के बारे में बात की थी, बहुत निचले स्तर पर बात की थी और आज देखिए कहाँ पहुँच चुका है। एम एन एम पे बात की, मारुति पे बात की, फोर्स मोटर पे बात की। हमने जितने भी स्टॉक्स हैं, हीरो मोटो का हमने काफ़ी टाइम पहले बताया था, पी एन बी हमने काफ़ी निचले स्तर पर पकड़ा था, यूनियन बैंक हो गया, जितने भी स्टॉक्स हैं वो हमने काफ़ी नीचे पकड़े और अभी बहुत ही अच्छे लेवल पर आ चुके हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, जितने भी स्टॉक्स हमने बात की इस चैनल पर उनमें बहुत ही अच्छा पैसा बना है और बहुत ही अच्छा पैसा आने वाले टाइम में बनेगा भी। इसी तरह से H D F C bank को बिल्कुल रडार पर रखिएगा। मैं हर वीडियो में आपको बोल रहा हूँ H D F C bank और H D F C bank में हो सकता है कि जो लोअर लेवल पे जितना भी सेलिंग आनी थी वो आ चुकी है और अब जो है इसमें बहुत अच्छे टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। तो ये जितने भी स्टॉक्स हमने इस चैनल पर बात की है उनमें मेरे होल्डिंग भी है, जहाँ जहाँ पर भी मेरी होल्डिंग है। अगर आप मुझसे पुराने जुड़े हुए हैं तो आप सभी को पता होगा कहाँ कहाँ पर मेरी होल्डिंग बनी हुई है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल ही सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्विकली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, बिकॉज आप मेरे चैनल पर आ ज़रूर रहे हैं बट आप मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो वो एक मेरी दरख्वास्त रहेगी। और इसी तरह से आप मुझे सपोर्ट भी कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट मिलता है और आपको मैं बिल्कुल टेक्निकली बताता हूँ कि कौन-कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट हैं। तो let's discuss about power grid. Power grid आज मेरे रडार पर क्यों आया है, क्योंकि आज ही के सत्र में ये ब्रेकआउट जो था वो मुकम्मल हुआ है 282, 283 के आसपास। ये जो मैंने ग्रीन कलर की लाइन लगाई है, इसमें अगर आप देखते हैं तो आपको ये देखने को मिलेगा कि इसमें नेक्स्ट जो पड़ाव है, ये नेक्स्ट पड़ाव कहाँ पर देखने को मिलेगा। ये छोटा सा इसमें एक कप विद हैंडल पैटर्न भी बना है, अगर आपने ध्यान दिया हो तो। इनफैक्ट अगर आप मंझे हुए खिलाड़ी हैं तो आपको ज़रूर दिखेगा ये इसका कप और ये इसका छोटा सा हैंडल, और इस कप विद हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट भी आ चुका है। अब इसमें नेक्स्ट पड़ाव क्या होगा?
तो नेक्स्ट पड़ाव जो होगा इसका two hundred sorry three hundred rupees होगा। तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ के टारगेट के लिए आप इसमें बिल्कुल बने रह सकते हैं अगर आपकी पोजीशन है तो। स्टॉप लॉस का लगाना है two eighty two eight two two hundred and eighty से two hundred and eighty two के आसपास का स्टॉप लॉस होगा, जो कि कायदे का स्टॉप लॉस होगा। अगर आपने हाल फिलहाल में ही पोजीशन बनाई है तो वो एक लेवल होगा। इसमें यह भी हो सकता है कि थोड़ा सा रिट्रेस करे और रिट्रेस करने के बाद अगर ये टेस्ट करता है two hundred and eighty eighty two के आसपास और फिर ऊपर चलना शुरू होता है तो फिर इसमें बढ़िया चाल आएगी, because जब भी कोई ब्रेकआउट आता है, हालांकि ब्रेकआउट बड़ी अच्छे वॉल्यूम के साथ आया है, तो ऐसा भी नहीं है कि ये ब्रेकआउट थोड़ा ऐसा लग रहा हो कि जहाँ पर ये फेल हो सकता है, चांसेस कम है। हालांकि अगर ये नीचे आता है और रिटेस्ट करता है एक लेवल को जो कि 280 के आसपास है, तो फिर इसमें अगर वहाँ से बाउंस बैक वापस से करता है तो फिर एक पोजीशन बना सकते हैं। अदरवाइज़ अभी भी पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं, हालांकि रिकमेंडेशन नहीं है जैसा आप सभी जानते हैं। तो ये जो एक लेवल है जहाँ पर ध्यान रख सकते हैं और 300 के लेवल के लिए आप बिल्कुल इसमें पोजीशन में बने रह सकते हैं। इसमें मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है POWER Grid में, बट स्टिल जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करके ही कोई पोजीशन बनाइएगा। तो बहुत अच्छे वॉल्यूम के साथ ये ब्रेकआउट आया है और आने वाले टाइम में इसमें अच्छी खासी चाल आने वाले टाइम में देखने को मिल भी सकती है। 69 का आरएसआई है तो वो भी बहुत अच्छा लग रहा है। आरएसआई में भी कोई आ, आ, नहीं है, मोमेंटम बहुत बढ़िया बना हुआ है POWER Grid में। एक बार वीकली के चार्ट पर देख लेते हैं, वीकली के चार्ट पर कैसा पॉइंट है। तो वीकली के चार्ट पर भी आप देखेंगे कि एक जो लास्ट वीक में बिल्कुल इनडिसाइसिव थी, डोजी कैंडल बनी थी, और आज इस वीक में अभी आ, देखेंगे तो ऑलमोस्ट ये पाँच परसेंट फाइव परसेंट की रैली ऑलरेडी दे चुका है POWER Grid. इससे लास्ट वीक में जो है वो इसमें थोड़ा सा रेड कैंडल बनी थी और उसके बाद इसने कंसोलिडेट किया और फिर से एक ब्रेकआउट, तो ज़बरदस्त ब्रेकआउट आया है। और इसमें जो लोअर लेवल है 273, जो कि इस वीक की लोएस्ट लेवल है, वहाँ पर एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं अगर आपने थोड़ा सा स्विंग ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें पोजीशन बनाई है तो। तो ये आपका वीकली के चार्ट पर भी अगर आप देखते हैं तो थोड़ा सा ओवरबॉट हो चुका है, तो इसीलिए थोड़ा सा सतर्क होने की ज़रूरत है। और इसलिए मैं बोल रहा हूँ थोड़ा सा रिट्रेस हो या फिर थोड़ा कंसोलिडेट करे तो आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी भी देगा ये पर्टिकुलर स्टॉक POWER Grid. तो एक बार इसको मंथली के चार्ट पर भी देखते हैं, मंथली के चार्ट पर कैसा पॉइंट है। और मंथली के चार्ट पर तो आपको देखने को मिलेगा विशाल काय एक इमारतें बन रही हैं पिछले तीन महीने से। तीन महीने से अगर आप देखते हैं तो दिसंबर में इसने थर्टीन एंड हाफ परसेंट का रिटर्न दिया, जनवरी में ऑलमोस्ट नाइन एंड हाफ परसेंट और फरवरी में अभी तक ये इलेवन परसेंट का रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है। तो बहुत ही अच्छे चार्ट पैटर्न्स बने हुए हैं और अब लेने की क्षमता बहुत ईजीली कोई करता नहीं है, क्योंकि जब इतना तेज़ी से रैली आती है तो हर किसी को डर लगता है और वही एक लेवल है जहाँ पर आप पोजीशन बना सकते हैं डेली के चार्ट पर, क्योंकि बहुत क्लियर लेवल्स निकल कर आ रहे हैं। और अगर आपकी बहुत पुरानी पोजीशन है 268 का स्टॉप लॉस लगा लीजिए, क्योंकि ट्वेंटी डे में 268 के आसपास है।
तो इस पर्टिकुलर चार्ट पैटर्न में तो ये लग रहा है कि अभी इसमें जो कप विद हैंडल पैटर्न बना है छोटा सा, उसको, उसका टारगेट 300 तक आता है और 300 के बाद इसमें फिर से अगर कोई पैटर्न बनेगा, इमर्ज होगा, तो बिल्कुल हम उस पर भी बात करेंगे। अगर आपकी कोई पोजीशन है कहीं पर तो आप बिल्कुल डिस्कस कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। एंड uh, मैं जनरली आपको पता ही है कि मैं रिवर्ट ज़रूर करता हूँ, हर कमेंट को मैं पढ़ता भी हूँ और रिवर्ट भी करता हूँ। अगर आपके रडार पर कोई और स्टॉक है जहाँ पर कि बहुत अच्छे चार्ट पैटर्न्स बने हुए हैं और हमसे मिस आउट हो गया है तो वो भी आप मुझे बिल्कुल बताइएगा, सो that हम लार्जर ऑडियंस के साथ वो डिस्कस कर सकें। अगर आप मेरे चैनल पर अभी नए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल ही सब्सक्राइब नहीं किया तो क्विकली चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही है, कंटेंट अच्छा लग रहा है, कुछ सीखने को मिल रहा है, तो do give me a thumbs up and don't forget to share it with your friends and family as well. तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.